Welcome to StudyIQ, I am Amit Varidi Kilor. आप लोगों ने Current Affairs में सुना होगा और बड़े सारे से वीडियोस भी देखे होंगे। अंकित सर ने समझाया था आपको वीडियो में कि El Salvador एक कंट्री है, उन्होंने bitcoin एक cryptocurrency को लीगल टेंडर का दर्जा दे दिया है। यहां पर उस Current Affairs को डिस्कस नहीं किया जा रहा है। आज मैं आपसे बात करने आया हूं कि क्यों ये जो स्टेप है एक bitcoin, एक cryptocurrency को लीगल टेंडर का दर्जा देना, why this step is bound to fail, या फिर एक ओवर आर्किंग हम डिस्कस करेंगे कि cryptocurrencies एज एन आइडिया क्यों बहुत डिफिकल्ट है कि उसको मेन स्ट्रीम एक्सेप्टेंस मिल जाए। जैसा ऐसा माना जाता है कि bitcoin या जो और crypto करेंसीज है, they are the future of the money, they are the future of the currencies. One day in the future, from decade, two decades, three decades from onwards, वो बेसिकली मनी को, जो अभी जो हम करंटली मनी करेंसी यूज करते हैं, उनको रिप्लेस कर देगी। Why this idea is a little bit far fetched, ये आज हम समझने की कोशिश करते हैं। So we'll start from the basic. हम बिल्कुल सबसे बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि what exactly is a bitcoin. El Salvador ने किस चीज को लीगल टेंडर कहा, लीगल टेंडर का दर्जा दिया है, क्यों दिया है, and why that might actually fail. Bitcoin एक डिसेंट्रलाइज्ड डिजिटल करेंसी होती है। डिजिटल करेंसी को डिजिटल ट्रांजैक्शन ऑफ मनी से कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। आप लोग जो पेटीएम, फोन पे, भीम ऐप या फिर अपने बैंक की जो डिजिटल ऐप होती है उससे कभी-कभी पैसे ट्रांजैक्शन करते हैं, उस समय उसको डिजिटल करेंसी नहीं कहा जाता है। That is like digital transaction of money. असल में अगर आप बैंक में जाएंगे तो वो आपको हार्ड कैश दे देंगे। इट इज सेइंग लाइक कि अगर मैं आपसे कहूं कि आपके पास सौ रुपए हैं तो आप मुझे एक हार्ड प्रूफ दिखा सकते हैं, एज ए एक डॉक्यूमेंट दिखा सकते हैं। लाइक इस प्रकार से आप मुझे दिखाएंगे कि सर मेरे पास सौ रुपए हैं, ये मेरे पास सौ रुपए का नोट है, this is a document which conveys this information that I have a value of hundred rupees in my hand. अगर आपसे मैं कहूं कि आप bitcoin दिखाएं तो इट इज सेइंग लाइक कि सर मेरे फाइल के अंदर, मेरे मेरे कंप्यूटर में एक फाइल है जो कि bitcoin है। तो जब अगर आप क्लेम करेंगे कि आपके पास एक bitcoin है, so you are claiming you have a digital file in your computer, in your mobile phone, या फिर आपके मोबाइल कंप्यूटर में या फोन में आपके पास एक डिजिटल फाइल है। इससे अधिक वो नहीं है, वो रियल में एग्जिस्ट नहीं करती है। जो आपकी जो मनी है उसकी आप एक्चुअली में कोई रियल डॉक्यूमेंट, पेपर डॉक्यूमेंट लेकर घूम सकते हैं। It is without a central bank or single administrator that can be sent from user to user on the peer-to-peer Bitcoin network without the need of the intermediaries. आप और मैं जब भी कभी पैसे ट्रांजैक्शन करते हैं, अगर आपको मुझे कुछ पैसे भेजने हैं या मुझे आपको कुछ पैसे भेजने हैं, तो हमेशा हम एक इंटरमीडिएरी का प्रयोग करते हैं। दो प्रकार के इंटरमीडिएरी होते हैं, एक तो होती है गवर्नमेंट और दूसरे होते हैं सेंट्रल बैंक्स या फिर कोई दूसरे बैंक्स जो होंगे। मैं आपको डायरेक्टली अगर डिजिटली पैसे भेजने की कोशिश करूंगा तो there will always be a bank involve in between. मैं उसको बिना किसी एक थर्ड पार्टी एंटिटी के मैं आपको किसी भी प्रकार से पैसे नहीं भेज सकता हूं। Bitcoin एक ऐसा प्रोसेस है कि जो ये डिजिटल फाइल, जो कि आप जिसको bitcoin कहते हैं, एक डिजिटल फाइल जो होती है, इस डिजिटल फाइल को आप मुझ तक भेज सकते हैं and no third party will be involve.
अब ये थर्ड पार्टी ना इन्वॉल्व होने का फायदा क्या है, नुकसान क्या है, ये देखते हैं इसके बारे में। Transactions are verified by network nodes through cryptography and recorded in a public distributed ledger. ये सेंटेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है, चलिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। Called a blockchain. जब मैं आपको सौ रुपए भेजता हूं आपके पेटीएम पे या फिर आपके बैंक अकाउंट में, इस चीज का एक रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है उस थर्ड पार्टी इंटरमीडिएरी के द्वारा। या तो वो पेटीएम होगा, या फिर वो बैंक होंगे, या फिर वो सेंट्रल बैंक होगा, या गवर्नमेंट होगा। कहीं ना कहीं पर इस चीज की इंफॉर्मेशन, इस चीज का रिकॉर्ड रहता है कि मैंने आपको डिजिटली सौ रुपए दिए। ये bitcoin में भी होता है। इन दोनों में फर्क क्या है? देखिए, जब हम जो हम प्रेजेंट करेंसी जिसको समझते हैं उसको करते हैं, उसको लेजर कहा जाता है। That ledger is usually bank ledger. Ledger का मतलब बही खाता। एक बही खाते में हमारे देश में जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं उनको लिखा जाता है। अब जो ट्रांज, ट्रांजैक्शन क्यों जरूरी है ये बात समझने की कोशिश, ये भी बात आपको जान लेनी चाहिए। मैं और आप जब भी एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं तो हमेशा या तो कोई सर्विस प्रोवाइड करते हैं या कोई गुड्स प्रोवाइड करते हैं। इस ट्रांजैक्शन को इकोनॉमी कहा जाता है। Anything I do for you of value, anything you do for me for value, और ये सब पर अप्लाई कर दीजिए। आप जितने भी लोगों से मिलते हैं, अगर वो आपके लिए कुछ वैल्यू का करते हैं और या आप उनके लिए किसी भी वैल्यू का करते हो, तो इस ट्रांजैक्शन को उनसे सर्विसेज लेना और उनसे गुड्स लेना, एक दूसरे से सर्विसेज और गुड्स लेना is the name of the economy. Economy इसी चीज को कहा जाता है। There is nothing much more complex. जो ये इकोनॉमी की ट्रांजैक्शंस हैं, इन चीज को नोट करना बड़ा जरूरी है। अगर इन चीज को नोट नहीं करेंगे तो केओस हो जाएगा और हर चीज में फ्रॉड हो जाएगा। Will give you an example. जैसे कि सपोज कीजिए मैंने आपके लिए काम करके दिया, लेट्स से कि मैंने आपके लिए ये क्लास कर दी, तो आपने मुझे इस क्लास के बदले में एक एप्पल दे दिया। लेकिन सपोज कीजिए कि मैंने ये क्लास की और मैं किसी और से बोला कि अब मुझे इसके लिए दो बोरी गेहूँ चाहिए, और आप दोनों एक दूसरे को नहीं जानते हो, एक जिसने एप्पल दिया था, एक जिसने दो बोरी गेहूँ दिया था, इसलिए नहीं जानते हो, इसीलिए मैं बेसिकली सेम चीज को अलग-अलग प्रकार से वैल्यू कर सकता हूं, अलग-अलग प्रकार से उसके प्राइसेस कर सकता हूं। ऐसे चलते चलते जब तक हम एक पर्टिकुलर बेस पर, पूरी की पूरी सोसाइटी एक पर्टिकुलर बेस ऑफ ट्रांजैक्शन या फिर जिस चीज से वैल्यू आइडेंटिफाई हो, जब तक हम उसको नहीं ढूंढ पाएँगे तब तक किसी भी प्रकार का ट्रांजैक्शन करना पॉसिबल होगा। और जब तक ट्रांजैक्शन करना पॉसिबल नहीं होगा कन्वीनियंटली, तब तक किसी भी प्रकार की इकोनॉमी या प्रोग्रेस या डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं है। सो, उस जो ये बेस है ट्रांजैक्शन का, to identify the value of your and my work, हम सारे के सारे जो सोसाइटी होती है वो इस बात पर सहमत हो जाती है कि ये जो वैल्यू ट्रांजैक्शन है ये किया जाएगा मनी के द्वारा, एंड then इस मनी को कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए हम गवर्नमेंट और बैंक्स को चुन लेते हैं कि ये जो ट्रांजैक्शंस हैं भाई, इतने हमारे देश में बिलियंस ऑफ ट्रांजैक्शंस होती हैं, राइट। इस समय आप जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, आप सबने बेसिकली कहीं ना कहीं पे ट्रांजैक्शन किए। तो बिलियंस ऑफ जो ट्रांजैक्शंस हैं, इन सबको कोलेट करने के लिए, एक जगह पर रिकॉर्ड करने के लिए हमें गवर्नमेंट और बैंक की जरूरत पड़ती है। If they do not record this, तो मेरे पास कोई प्रूफ नहीं होगा कि मैंने आपको सौ रुपए दिए और आप दो दिन के बाद वापस क्लेम कर सकते हैं कि मुझे सौ रुपए वापस चाहिए। So that transaction is necessary. वो ट्रांजैक्शन हर जगह पर लिखी जाती है, उसको कहा जाता है लेजर। याद रखिए, इस लेजर के अंदर हमेशा एक थर्ड पार्टी, वेदर गवर्नमेंट और बैंक आर इन्वॉल्व। bitcoin का कॉन्सेप्ट ये है कि जो ये ट्रांजैक्शन है मेरे और आपके बीच की, ये बेसिकली कोई थर्ड पार्टी नहीं होगी, बल्कि एक ऐसा बही खाता होगा जो कि सबके पास होगा। उस नेटवर्क में जो भी आदमी bitcoin यूज कर रहा है उस सबके पास वो बही खाता होगा। जब मैं आपको एक bitcoin भेजूंगा, उस बही खाता यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर, एक ऐसा लेजर, एक ऐसा बही खाता जो पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूटेड है, जो कि सबके पास है, जो सबके पास है, उस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर के अंदर जैसे ही मैं आपको एक bitcoin भेजूंगा, हर एक बही खाते में ये इंफॉर्मेशन अपडेट हो जाएगी कि मैंने आपको bitcoin भेज दिया है। इस चीज को फ्रॉड करना बिल्कुल इंपॉसिबल है। क्यों? क्योंकि अगर मुझे ये फ्रॉड करना है, मुझे इसमें आपको, मुझे कहीं पर जाकर ये कहना है कि मैंने आपको bitcoin नहीं भेजे, तो मुझे कम से कम नहीं तो उस नेटवर्क पर जितने भी लोग हैं उन सबके जाकर बही खातों को बदलना पड़ेगा, which is kind of an impossible task. तो bitcoin वो सिस्टम है पैसे एक दूसरे से भेजने का या इकोनॉमी में ट्रांजैक्ट करने का, वैल्यू ट्रांजैक्शन का वो सिस्टम है जहां पर बैंक इन्वॉल्व नहीं होते हैं और गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर करेंसी के अंदर कुछ नया नहीं है। सेकंड जो चीज है, it is a digital currency. Digital मतलब कि ये एक कंप्यूटर में एक फाइल की तरह एग्जिस्ट करती है, इसकी कोई रियल वर्ल्ड के अंदर किसी प्रकार का कोई पेपर डॉक्यूमेंट एग्जिस्ट नहीं होता है। हमारा जो ये सौ रुपया है इसको कहते हैं paper document. This is a currency, real currency जो कि एक डॉक्यूमेंट है। ये bitcoin हो गया, इसको हम समझते हैं, ठीक है, इन जनरल इसको समझ लिया हमने कि bitcoin क्या है। अब इसके साथ प्रॉब्लम्स क्या है कि क्या ऐसी पॉसिबिलिटी है कि ये जो नया करेंसी का जो सिस्टम है जिसमें बैंक इन्वॉल्व नहीं है और हमें पैसे सिर्फ डिजिटली एक दूसरे से ट्रांजैक्ट करने हैं, will this be the future of the country? Nayib Bukele ये प्रेसिडेंट है El Salvador के। इन्होंने ये he is a crypto enthusiast. Crypto enthusiast मतलब कि ये crypto करेंसीज को, जो ये डिजिटल करेंसीज होती है, इनको काफी इनके लिए सपोर्ट में है। ये they become El Salvador become the world's first nation to make bitcoin legal tender. Legal tender क्या होता है इसको समझना है।
El Salvador के पार्लियामेंट ने इनके द्वारा प्रपोज किया हुआ एक बिल है वो पास कर दिया है and this law will take in effect in the September. तो फ्रॉम सितंबर अगर आप El Salvador में जाएंगे तो आप किसी भी चीज की गुड्स या सर्विसेज की जो पेमेंट है bitcoin में कर सकते हैं। पहले जानते हैं कि लीगल टेंडर एक्चुअली में क्या होता है। उससे पहले El Salvador की ज्योग्राफिकल लोकेशन देख लो ताकि हमें पता रहे कि ये चीजें हो कहां पे रही है। देखिए यूनाइटेड स्टेट्स तो आप पहचानते ही हैं, नॉर्थ अमेरिका की लोकेशन सबको पता होगी। यहां पर El Salvador है, बिल्कुल सेंट्रल अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका के बिल्कुल बीच में है। This is the country, it is Guatemala और होंडुरास से बॉर्डर इनका टच है and then finally Pacific Ocean में ओपन हो जाते हैं। This is the, ये लोकेशन को बिल्कुल ध्यान रखिएगा, questions might actually come from the location. कोई Current Affairs कुछ और होता है और वो सब्जेक्ट कुछ और उठा लेते हैं। सवाल यह है कि bitcoin को लीगल टेंडर बनाने का मतलब क्या हुआ है। ठीक है, bitcoin इंडिया में भी लीगल है। अगर आप नोटिस करोगे, अगर आप चाहें तो किसी से bitcoin खरीद सकते हैं मोर और लेस। इसका मतलब है कि इलीगल तो चीज नहीं है, आराम से लीगली खरीदा जा सकता है। बट लीगल टेंडर का मतलब यह होता है कि कोई भी इसको लेने से मना नहीं कर सकता। अगर आप कहीं पर दुकान पे गए, अगर किसी आप मेडिकल स्टोर पर गए हैं और आपने एक सैनिटाइजर खरीदा और आपने वहां पर पचास पैसे के सौ सिक्के रख दिए, अब दुकानदार ये नहीं कह सकता कि मुझे सिक्कों में पेमेंट नहीं चाहिए। वाई? क्योंकि coins are legal tender in India. दुकानदार को अगर कोई डेट है तो आप बहुत ही लीगली उसकी, मतलब he is bound to accept that whether he likes it और नॉट। लीगल टेंडर का मतलब ये होता है कि आपकी जो गुड्स और सर्विसेज हैं bitcoin में, अच्छा लेकिन अगर आप दुकानदार को कहो कि आप bitcoin में पे करना चाहेंगे तो दुकानदार साफ साफ मना कर सकता है कि मैं bitcoin में नहीं लेता, मैं cryptocurrency में नहीं डील करता हूं, मुझे नहीं चाहिए। We have to take it in the legal tender. कभी कभी वो आपको पेटीएम भी मना कर सकता है कि मुझे पेटीएम से नहीं चाहिए। Why? Because Paytm is not a legal tender. Paytm से लीगल टेंडर नहीं है डिजिटल करेंसी, लेकिन जो सिक्के होते हैं, जो कॉइन होते हैं, दे आर लीगल टेंडर। इसका मतलब ये होता है कि if you want to pay for something in bitcoins and recipients is willing to accept them, it is all good. तो जब तक मैं आपसे कुछ भी ट्रांजैक्शन कर रहा हूं bitcoin में तो एक्सेप्टेबल है, परंतु लीगल टेंडर होने पे ये कंपलसरी हो जाता है, फिर मेरे पास कोई चॉइस नहीं बचती है। Making bitcoins legal tender mean a payee will have to accept them. New legislation बोल every economic agent must accept bitcoin as payment offered to him by whoever acquires a good or service. इस चीज का मतलब होता है लीगल टेंडर। अब सवाल यह है कि ये लीगल टेंडर बन गया है तो how does this make a problem. पहले तो ये El Salvador की जो मीडिया में हाइप होता है उतनी ज्यादा जरूरी इंपॉर्टेंट खबर है नहीं। रीजन बीइंग है, इट इज El Salvador एक कुछ दस बारह कंट्रीज में से जो छोटे कंट्री होते हैं जैसे एंडोरा या नाउरू होते हैं, जिनकी खुद की कोई करेंसी नहीं है। They do not control their own currency. उनके सेंट्रल बैंक खुद की करेंसी नहीं बनाते हैं क्योंकि उनकी पॉपुलेशन बहुत कम है, छोटे कंट्री है तो उनको जरूरत नहीं पड़ती है इनकी करेंसी। El Salvador ने अपनी खुद की जो करेंसी थी जिसका नाम कोलोन हुआ करता था, दो हज़ार एक में अबेंडन कर दी थी and they adopted the US dollar at its legal tender. तो bitcoin से पहले इनका लीगल टेंडर था यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर्स, ठीक है।
खुद की करेंसी नहीं है तो डॉलर जो भी ऊपर नीचे जाएगा वो यूएसए के हिसाब से जाएगा, वही इनको फॉलो करना पड़ता है। They don't have a specific choice in it. अब सवाल यह है कि दिस इज नॉट सिग्निफिकेंट, इनका bitcoin को सिग्निफिकेंट नहीं है। जब खुद की करेंसी नहीं है तो कोई लीगल या कोई मॉरल या कोई पॉलिटिकल डिबेट हो ही नहीं सकता है। Salvador has less to lose than other nations in adopting a second currency. क्यों? There is no controversy about losing sovereignty और मॉनेटरी पॉलिसी ऑटोनॉमी। गवर्नमेंट मनी को कंट्रोल इसलिए करती है, that is the only way they can control the economy. ये एक सॉवरेनिटी का जो, अ, हमारा पॉलिटिकल, जो मॉडर्न पॉलिटिकल सिस्टम है, which is based on the sovereignty and the monetary policy autonomy. Economy का जो सिस्टम है वो मॉनेटरी पॉलिसी ऑटोनॉमी पे बेस्ड है। वो गवर्नमेंट कैसे कंट्रोल करेगी? When they are able to regulate the money, so the money supply and the currency supply. Bitcoin is specifically against that ideology. Bitcoin में कोई सेंट्रल रेगुलेटिंग अथॉरिटी होती नहीं है, वो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ नेटवर्क के ऊपर बेस्ड है। उसके अंदर कोई भी जब ट्रांजैक्शन करते हैं तो एक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर में होता है, ना कि किसी थर्ड पार्टी की हेल्प के द्वारा होता है। और वो public distributed ledger just to maintain the authenticity, सिर्फ इसलिए कि हर चीज का रिकॉर्ड रखा जाए, उसको कोई रेगुलेट नहीं कर सकता। पब्लिक और बैंक और जो गवर्नमेंट जब कंट्रोल करती है लेजर को, तो इस बात का पर, इस बात का एक मीनिंग ये होता है कि दे कैन आइडेंटिफाई कि पैसा कौन किसको भेज रहा है। हमारी गवर्नमेंट को हमेशा पता रहता है कि which money is going from where, ये बात है, right. This is the key, this is the reason why they are regulating. Bitcoin का पब्लिक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर होने का एक मेन पर्पस ये है कि नोबडी इज एबल टू जज कि बेसिकली पैसा कौन कहां से कहां भेज रहा है। सिर्फ एक अकाउंट नंबर होता है। Until and unless you tell someone कि ये अकाउंट नंबर आपका है, nobody will be able to tell कि bitcoin में आपने किसको कितने पैसे क्यों भेजे हैं। बस हाँ, जरूरत पड़ने पर यह चेक जरूर किया जा सकता है कि आपने जो ट्रांजैक्शन की थी that is a valid and a true transaction. अब क्योंकि El Salvador के पास खुद की करेंसी है नहीं, तो उनको इस बात से फर्क नहीं पड़ता है। There will be, there will be no loss of seigniorage, seigniorage. ये वर्ड को ध्यान रखो, जार्गन वर्ड है, डेफिनेशन के रूप में पूछा जा सकता है। साइनोरेज, साइनोरेज, साइनोरेज क्या होता है कि गवर्नमेंट जब पब्लिश, जब मिंट करती है मनी को, जब प्रिंट करती है करेंसी को, तो उनको प्रॉफिट होता है। किस प्रकार का प्रॉफिट होता है? जैसे सपोज कीजिए कि 2000 का नोट है, राइट, हमारे यहां पर 2000 का नोट चलता है, तो 2000 के नोट को एक्चुअली में प्रिंट करने में, एक नोट को प्रिंट करने में 4 रुपए लगते हैं, राइट। हंड्रेड रुपीज का जो नोट होता है, इसको एक्चुअली में आप, आप देखिए ये कागज से बना हुआ है, इस पर कुछ इंक लगी हुई है, okay, there is some technology goes into it, और थोड़ी सी इंक लगी हुई है, इसके अंदर कुछ ऐसा वैल्यूएबल मटेरियल नहीं है, इट्स मेड ऑफ अ पेपर, तो इसको बनाने में लगते हैं 2 रुपए। तो जब गवर्नमेंट प्रिंट करती है ये 100 रुपए का नोट या 2000 का, तो इसको वापस जो वो 1996 रुपए हैं उसका प्रॉफिट होता है, डायरेक्ट प्रॉफिट। इस प्रॉफिट को कहते हैं सीजनरेज।
सीजनोरेज, सीजनोरेज। और जब सौ रुपए का प्रिंट करते हैं तो अट्ठानवे रुपए का प्रॉफिट। अब ये जो प्रॉफिट होता है ये यूजुअली सेंट्रल बैंक यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को होता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर देता है। ये there will be no loss of seigniorage to the El Salvador. क्यों? क्योंकि उनकी तो वैसी करेंसी नहीं है, तो उनको कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा कि bitcoin को लीगल करे ना करे। अब सवाल ये आता है कि दोनों के दोनों लीगल टेंडर्स करना क्या प्रॉब्लम क्या करते हैं, why, why it is an issue, particularly when one of those currencies is subject to wild swings in its nature. Currency वही स्टेबलाइज, वही पॉसिबल होती है जिसके अंदर एक पर्टिकुलर लेवल की स्टेबिलिटी हो। आपका जो ये जो सौ रुपए, मेरे जो सौ रुपए हैं, ये बेसिकली कितने डॉलर के बराबर होते हैं, इसकी जो स्टेबिलिटी है वो over a period of year एक स्टैंडर्ड स्टेबिलिटी रहती है। हम एक डॉलर लेते हैं तो पिछले साल सत्तर का था, इस साल पिचहत्तर था, ठीक है। थोड़ा बहुत वोलेटिलिटी होता है कि एक दिन में वो एक रुपया पैंतीस रुपये पैंतीस पैसे गिर गया, पैंतीस पैसे चढ़ गया, पर जो bitcoin की जो वोलेटिलिटी है, वोलेटिलिटी है उसको देखते हैं एक बार। Consider the provision in the new law. नया लॉ कह रहा है कि जिस दिन से ये लॉ बनेगा bitcoin वाला लॉ, उस दिन से, उसी इफेक्टिव डेट से जितने भी जो डेट है वो bitcoin में पे किए जा सकते हैं। This creates a problem. पहले तो क्यों? क्योंकि हमारा जो bitcoin है वो बड़ा ही वॉलेटाइल है। क्या वॉलेटाइल है? इसकी वैल्यू एक जगह हफ्ते के स्टार्टिंग में अड़तीस हजार डॉलर थी और उसके बाद घट के हफ्ते के लास्ट तक इकतीस हजार डॉलर हो जाती थी। पिछले महीने अट्ठावन हजार डॉलर थी, एक महीने के अंदर अंदर घट के तीस हजार डॉलर हो चुकी है। ऐसी वॉलेटिलिटी किसी भी गवर्नमेंट को करेंसी में नहीं चाहिए होती है। यानी कि अगर आपने एक अप्रैल को एक bitcoin खरीदा था तो वो साठ लाख रुपए का था, और आज आपने अगर हम बीस मई की बात करें या बीस जून की बात करें तो वही तीस लाख रुपए का है। ये तीस लाख रुपए का आगे पैंतालीस लाख का भी हो सकता है, एक महीने बाद पंद्रह लाख का भी हो सकता है, you don't know. अब ऐसे में सिचुएशन में आप ट्रैप में फंस जाते हो, द पर्सन जो बाय कर रहा है और जो सेल कर रहा है दोनों के दोनों। अब देखिए साठ से अब तीस हो चुका है। अब दो प्रकार की सिचुएशन एग्जिस्ट करती है वॉलेटिलिटी के हिसाब से, ये पैंतालीस भी हो सकता है, ये पंद्रह भी हो सकता है। जिसको लग रहा है ये पैंतालीस होगा वो bitcoin में पेमेंट नहीं करना चाहेगा, जिसको लग रहा है वो पंद्रह होगा वो bitcoin में पेमेंट एक्सेप्ट नहीं करना चाहेगा। This creates a very weird situation. तो जो सेंट्रल बैंक की जो करेंसीज होती है ये सबसे बड़ी वीकनेसेस हैं bitcoin के अगेंस्ट। हमारी जो पैसे की जो वैल्यू है वो इतनी बुरी तरीके से वॉलेटाइल नहीं होती है। आपके पास अगर इस महीने हजार रुपए हैं, आपको पता है कि अगले महीने भी इसको हजार रुपए की ही वैल्यू रहेगी, और अगर एक साल बाद भी जाओगे तो वो नौ सौ पिचानवे रुपए में पिचानवे की वैल्यू होगी। ऐसा नहीं है कि वो हजार की घट के बिल्कुल सौ रुपए हो जाएगी या फिर हजार से बढ़ के दस हजार रुपए हो जाएगी। The value is stable. Stability एक की फैक्टर होता है करेंसी का, which doesn't exist in the crypto currencies. Even what is complicated is that complicated is that how and by whom will the amount of bitcoin necessary to pay a debt be determined. अब देखो एक सिचुएशन बताता हूं मैं। आपने सपोज कीजिए आपने एक लाख रुपए उधार लिया था, ठीक है, एक मार्च को, ठीक है, तो जब आप उसको एक जुलाई को पेमेंट करने जाते हो तो वो एक लाख रुपए ही आपको वापस करने पड़ते हैं या फिर जो इंटरेस्ट लगता है बेसिकली, राइट। उसके अलावा कोई फंडामेंटल फर्क तो नहीं आता। परंतु एक लाख bitcoin के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखे जाएँ तो एक मार्च को जो एक लाख रुपए का bitcoin था वो बेसिकली एक जुलाई को कुछ भी हो सकता है, या तो तीस हजार रुपए का bitcoin हो सकता है या वो अब दस लाख का भी हो सकता है। तो एक जुलाई को जब आप गए, bitcoin के प्राइसेस तब तक बढ़ चुके थे। The person जिस, जो जिसने आपसे पैसे मांगे वो बोलेगा कि भाई मैंने तो एक लाख एक लाख दिए थे, लेकिन उस एक लाख का प्राइस जो है अब दस लाख हो चुका है, ट्रैप फंस जाएगा। The difference of even a few days could be significant. तो अगर कोई सोच रहा है कि bitcoin राइज करेगा, they will not buy, speculative हो जाएगा ना कि अब तो इसको रखते हैं, मेरा तो पैसा बढ़ रहा है, and why not wait. And expectation अगर प्राइस फॉल होने की है तो फिर कोई लेना नहीं चाहेगा। सबको पता है कि ये तो मैंने चीजें, मैंने ये पचास हजार का फोन बेचा है, पचास हजार की bitcoin की वैल्यू ले ली है, परंतु ये तो अगर अगले एक महीने में गिर के पच्चीस हजार रुपए का हो जाएगा। तो making bitcoin legal tender could actually help destabilise the El Salvador's economy. Future of bitcoin जो है इसके बारे में बात करते हैं कि bitcoin क्यों इस प्रकार से सक्सेसफुल नहीं है। एक तो सबसे पहले ये रियल वैल्यू नहीं है bitcoin के अंदर कोई भी। सपोज कीजिए रियल वैल्यू, रियल वैल्यू क्या होता है? Real value, I give you an example. जैसे आप गोल्ड जब खरीदते हैं, ठीक है, तो गोल्ड इज एन एसेट, एक रियल चीज है, एक ऑब्जेक्ट है which has a value in itself, right, it's a real value. जैसे आप जमीन खरीदते हैं, राइट, तो उसके अंदर आपकी रियल वैल्यू है, आपने कुछ खरीदा है जिसकी वैल्यू है। गाड़ी खरीदी है तो you are buying an asset, एक ऑब्जेक्ट है जिसकी वैल्यू होती है। bitcoin जो है it's actually a computer file, उसकी रियल वैल्यू नहीं होती है। इसके कॉन्टेक्स्ट में एक आर्गुमेंट दिया जाता है कि हमारे पास जो ये कागज है इसकी भी वैल्यू नहीं है, this paper in itself is not of hundred rupees. पर इसमें एक इंपॉर्टेंट बात खुल जाते हैं कि इसके ऊपर लिखा रहता है I promise to pay the bearer the sum of one hundred rupees, और इसके नीचे साइन किए हुए हैं शांति का, शांतिकांत दास ने, जो कि हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं। यानी कि आपके पास जो ये मनी होती है, लीगल टेंडर जो है हमारा, इसके पास ना गवर्नमेंट की गारंटी है पीछे से कि चिंता मत करो, चाहे ये एक रुपए की चीज हो, चाहे ये बना है एक रुपए में, बट मैं गारंटी देता हूं कि मैं सौ रुपए की वैल्यू इसके ऊपर प्रोवाइड कर दूंगा। Bitcoin doesn't have any kind of backing. Bitcoin की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ इस स्पेकुलेशन पर संबंधित होती है कि कल को कोई और आदमी इसके कितने पैसे देने को तैयार है। इसकी वजह से ही इसके प्राइस बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होता रहता है। इसके साथ साथ कई सारी बातें हैं, इकोनॉमिक स्कूल्स हैं, पॉलिटिशियंस भी हैं, प्रोग्रामर्स भी हैं। कुछ लोग जो इसको डिस्कस कर रहे हैं they are very smart, some definitely misinformed. कुछ कहते हैं कि दिस सिस्टम ऑफ bitcoin का जो ये सिस्टम, blockchain सिस्टम बनाया गया, it's worth a lot. Some says कि इट्स एक्चुअली वर्थ जीरो, कुछ वैल्यू नहीं होगी इसकी, कुछ फायदा नहीं होगा। bitcoin एक्चुअली में is store of value, speculative value का स्टोर बन चुका है, बस पैसे वहां पर लोग स्टोर किए जा रहे हैं, उसको खर्च करने में डर लगता है। जिस आदमी ने एक लाख रुपए का bitcoin खरीदा हो वो आज तीस लाख रुपए का हो गया है। They will never ever spend it. क्यों? क्योंकि इस इंतजार में कि ये तीस लाख से साठ हो जाएंगे, साठ से एक, एक, एक लाख बीस हो जाएंगे, एक करोड़ बीस हो जाएंगे, तो खर्च क्यों करेंगे? तो बेसिकली करेंसी इज, करेंसी तभी वैल्यूएबल होती है जब उसको खर्च किया जा सके।
कुछ लोग कहते हैं कि इसकी कोई एक्चुअल वैल्यू भी एग्जिस्ट करती है, जो ओरिजिनल वैल्यू है उससे ज्यादा। Some says it is like digital gold, gold की तरह वैल्यू स्टोर बन सकता है। No, some says it's actually a currency. Again it's a very confusing world here. Some says it's just like tulip. Tulip का मतलब है कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है और इसके ऊपर लोग स्पेकुलेटिव वैल्यू लगाए जा रहे हैं। Some people say it change the world, और कुछ कहते हैं कि इट्स जस्ट अ फैड, थोड़े दिनों में ये और कई प्रकार की इस प्रकार की डिजिटल चीजें जो आती रहती है इट बिकम्स अ फैड। जैसे कि गूगल ग्लास था 2010 के बाद ऐसा लग रहा था कि गूगल ग्लास नाम की कोई टेक्नोलॉजी आएगी and then it went away, फिर उसके बाद अब कोई डिस्कस ही नहीं करता है। My opinion, I have my opinion about the cryptocurrency, लेकिन उस, uh, that is the story for the another time. For now अभी तक ये जानने की जरूरत है कि इट सीम्स कि El Salvador ने bitcoin को लीगलाइज तो कर दिया है, but it seems it's a very difficult proposition that such an idea will actually become successful for them. Cryptocurrencies have very inherent, uh, loopholes, instability, volatility. कुछ चीजें होती हैं जहां पर रेगुलेशन बहुत ज्यादा नेसेसरी होता है and currency to ensure the stability of the economy is one of those. What do you think about it? मुझे YouTube comments पे जरूर, uh, कमेंट करके जरूर बताइएगा। I'll see you in the next class.